इस quiz में आप चेक कर सकते हैं कि आपको Uttarakhand के बारे में कितनी जानकारी है। पहला सवाल, Uttarakhand राज्य का गठन कब हुआ? ऑप्शन ए 9 सितंबर 2000, ऑप्शन बी 8 नवंबर 2000, ऑप्शन सी 9 नवंबर 2000 या ऑप्शन डी 9 अक्टूबर 2000। सही जवाब है 9 नवंबर 2000। दूसरा सवाल, पूर्व में Uttarakhand को किस नाम से जाना जाता था? Option A Kedarkhand, option B Drona Ghati, option C Purvanchal या ऑप्शन डी उत्तरांचल। सही जवाब है ऑप्शन डी उत्तरांचल। तीसरा सवाल, उत्तरांचल से Uttarakhand नाम परिवर्तित कब हुआ? ऑप्शन ए 1 जनवरी 2007, ऑप्शन बी 9 नवंबर 2007, ऑप्शन सी 1 नवंबर 2007 या ऑप्शन डी 2 जनवरी 2007। सही जवाब है 1 जनवरी 2007। चौथा सवाल, Uttarakhand का सर्वाधिक प्रचलित वाद्य यंत्र कौन सा है? ऑप्शन ए डौर, ऑप्शन बी ढोल दमाऊ, ऑप्शन सी रणसिंघा या ऑप्शन डी मसकबाज। सही जवाब है ऑप्शन बी ढोल दमाऊ। पांचवा सवाल, Uttarakhand के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? Option A Bhagat Singh Koshyari, option B Vijay Bahuguna, option C Nityanand Swami या ऑप्शन डी एन डी तिवारी। सही जवाब है ऑप्शन सी नित्यानंद स्वामी। छठा सवाल, Uttarakhand में सर्वाधिक ऊंची चोटी कौन सी है? Option A Nanda Devi, option B Bandarpunch, option C Chaukhamba या ऑप्शन डी पंचाचूली। सही जवाब है ऑप्शन ए नंदा देवी। सातवां सवाल, एशिया के दूसरे स्थान पर और भारत का सबसे ऊंचा बांध Uttarakhand के कौन से जिले में स्थित है? Option A Rudraprayag, option B Chamoli, option C Pauri या ऑप्शन डी नई टिहरी।
सही जवाब है ऑप्शन डी नई टिहरी। आठवां सवाल, Uttarakhand का राजकीय पशु कौन है? ऑप्शन ए कस्तूरी मृग, ऑप्शन बी काला हिरन, ऑप्शन सी बैल या ऑप्शन डी गाय। सही जवाब है ऑप्शन ए कस्तूरी मृग। नौवां सवाल, Uttarakhand का राजकीय पक्षी कौन है? ऑप्शन ए घुघुती, option B woodpecker, option C monal या ऑप्शन डी हिमालयन बुलबुल। सही जवाब है ऑप्शन सी मोनाल। दसवां सवाल, कुमाऊं का खजुराहो किसे कहते हैं? Option A Didihat, option B Dwarahat, option C Jageshwar या ऑप्शन डी अल्मोड़ा। सही जवाब है ऑप्शन बी द्वाराहाट। ग्यारहवां सवाल, इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम कहाँ स्थित है? Option A Haldwani, option B Almora, option C Dehradun या ऑप्शन डी नैनीताल। सही जवाब है ऑप्शन ए हल्द्वानी। बारहवां सवाल, Uttarakhand के कौन से जिले में माघ मेला मनाया जाता है? Option A Tehri, option B Pauri, option C Uttarkashi या ऑप्शन डी रुद्रप्रयाग। सही जवाब है ऑप्शन सी उत्तरकाशी। तेरहवां सवाल, Uttarakhand में भतूज उत्सव किस धाम में मनाया जाता है? Option A Badrinath Dham, option B Kedarnath Dham, option C Gangotri या ऑप्शन डी यमुनोत्री। सही जवाब है ऑप्शन बी केदारनाथ धाम। चौदहवां सवाल, Uttarakhand में कढ़ाई उत्सव कौन से धाम में मनाया जाता है? Option A Kedarnath Dham, option B Yamunotri, option C Gangotri या ऑप्शन डी बद्रीनाथ।
सही जवाब है ऑप्शन डी बद्रीनाथ धाम। पंद्रहवा सवाल, फूलों की घाटी कौन से जिले में स्थित है? Option A Chamoli, option B Rudraprayag, option C Pauri या ऑप्शन डी टिहरी। सही जवाब है ऑप्शन ए चमोली। सोलवा सवाल, कैम्पटी फॉल कहाँ स्थित है? Option A Chamoli, option B Nainital, option C Lansdowne या ऑप्शन डी मसूरी। सही जवाब है ऑप्शन डी मसूरी। सत्रहवां सवाल, uttarakhand में भगवान राम का एकमात्र मंदिर कहाँ स्थित है? Option A Karnaprayag, option B Devprayag, option C Rudraprayag या ऑप्शन डी चमोली। सही जवाब है ऑप्शन बी देवप्रयाग। अठारहवां सवाल, uttarakhand में किस स्थान पर शिव पार्वती का विवाह हुआ था? Option A Kedarnath, option B Tungnath, option C Triyugi Narayan या ऑप्शन डी बद्रीनाथ। सही जवाब है ऑप्शन सी त्रिजुगी नारायण। उन्नीसवां सवाल, चिपको आंदोलन की शुरुआत किसने की? Option A Gaura Devi, option B Kashi Singh Airi, option C Chandi Prasad Bhatt या ऑप्शन डी सुंदरलाल बहुगुणा। सही जवाब है ऑप्शन डी सुंदरलाल बहुगुणा। बीसवां सवाल, uttarakhand राज्य में कौन सा जिला है जिसकी सीमा सात जिलों से मिलती है? Option A Pauri, option B Chamoli, option C Tehri, option D Rudraprayag. सही जवाब है ऑप्शन ए पौड़ी। तो ये थे uttarakhand से जुड़े कुछ सवाल। आपने कितने सवालों के सही जवाब दिए हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलेंगे आपसे अब अपनी अगली वीडियो में कुछ और नए सवालों के साथ।